विनती हमारी माँ याद रखना, विनती हमारी माँ याद रखना, अटल हमारा सुहाग रखना, अटल हमारा सुहाग रखना। जय सिया राम। haritalika teej की पूजा कैसे करनी है, पारण कब करना है, इस बार उठाना है कि नहीं, कहाँ से उठाए मायके या ससुराल से, बाकी सारे नियम जान लेंगे हम इस वीडियो में। इसके जानने के बाद, देखने के बाद आपके मन में किसी तरह का कोई प्रश्न नहीं रहेगा। तो चलिए जान लेते हैं। इस साल साल 2024 में haritalika teej का व्रत 6 सितंबर दिन शुक्रवार को रखा जाएगा। इस साल जिनको नया व्रत उठाना है वो उठा सकते हैं, जिनके घर में होता है या नहीं होता तो आप मायके से इस व्रत को अगर होता है तो वहाँ से उठा सकते हैं। तो चलिए जान लेंगे हम इनकी पूजा कैसे करनी है। यह व्रत काफ़ी कठिन होता है क्योंकि इसका निर्जल उपवास 36 घंटे तक रखना होता है, यानी अगले दिन इसका पारण होता है, इसलिए यह व्रत बहुत ही कठिन माना जाता है। तो सबसे पहले इसकी सामग्री जान लेते हैं पूजा की। haritalika teej की पूजा के लिए आपको शिवलिंग और माता गौरी की मूर्ति चाहिए। आप चाहे तो मिट्टी की अगर मिलती तो वो ले लीजिए, नहीं तो आप किसी पवित्र नदी तालाब के पास की साफ मिट्टी से मूर्ति बनाना है, नहीं तो आप अगर ये दोनों चीज़ नहीं हो पाती तो आप फ़ोटो से भी पूजा कर सकते हैं। इसके अलावा आपको पूजा के लिए चंदन, जनेऊ, फूल, नारियल, अक्षत, पांच पान के पत्ते, इलायची, सुपारी, लौंग, फल, फूल, केले के पत्ते, समी के पत्ते, आम का पत्ता, कलश, कुछ चीज़ें आपके घर में ही होती जैसे चौकी हुआ, नीचे बिछाने का वस्त्र हुआ, सजाने की चीज़ें हुई, इस तरह की चीज़ें आपके घर पर ही उपलब्ध होती हैं। धतूरा फल, कलश, अभिषेक के लिए बर्तन, दूब, आग का फल, घी, दीपक, अगरबत्ती, कपूर, व्रत कथा पुस्तक, बेल पत्र, जाति पत्र, बांस पत्ता, यानी जो भी भोलेनाथ को जितनी भी चीज़ें चढ़ाई जाती वो सारी चीज़ें आपको चाहिए। हर प्रकार के फूल और पत्ते, जितनी भी पूजा की सामग्री होती वो सब आप इकट्ठा कर लीजिए। इसके अलावा श्रृंगार का सामान या जितना भी आप साड़ी वगैरह श्रृंगार ये सब चीज़ें चढ़ा सकते हैं। दान दक्षिणा जितना भी आप हो सकता अलग से ब्राह्मण को देने के लिए, किसी ज़रूरतमंद को देने के लिए, खुद को यूज करने के लिए आपको दो जगह पे श्रृंगार की सामग्री रखनी चाहिए, एक तो देने के लिए और एक आप खुद के लिए। ये बहुत ही ज़रूरी है कि श्रृंगार की सामग्री जो आप चढ़ाते हो उसको आपको देना नहीं है, देने के लिए आप अलग से रखेंगे और जो आप माता को चढ़ाते हो उसको आपको खुद ही यूज करनी है। तो इसलिए ये चीज़ें आप अलग-अलग जगह पर लेके आएंगे।
तो सबसे पहले जिस दिन आपको व्रत रखना है उस दिन आप सुबह में उठकर अपने पहले से घर को साफ़ करें, मंदिर को साफ़ करें। सुबह की पूजा आप डेली पूजा की तरह करेंगे, लेकिन मंदिर में उस समय आप हाथ में अक्षत फूल लेकर व्रत का संकल्प लेंगे कि आप आज निर्जल उपवास करेंगे, यानी जो भी आपके मन में है वो सारे वहाँ पर संकल्प ले लेंगे। उसके बाद पूरे दिन आप पूजा की तैयारी करके, क्योंकि इसकी जो पूजा है वो शाम के समय होती है, यानी प्रदोष के समय होती है, जब सुबह यानी ढलने वाली होती है और शाम का समय होता है, उस समय इसकी पूजा की जाती है। आप दिन में जितना भी भोग बना सकते हैं, जो भी हो सकता है, ये सारी चीज़ें आप तैयारी करेंगे। जहाँ पर आपको पूजा करनी है उस जगह को अच्छे से सजा लीजिए। मंदिर में अगर आप पूजा कर सकते हैं तो वहाँ भी कर लीजिए, अपने घर पे मंदिर की जगह पर कर सकते हैं तो वहाँ पर कर लीजिए। मंडप हो सकता है आपसे तो ज़रूर बनाइए। और जब आपको पूजा करने के समय होता है तो वहाँ पर अच्छे से गंगा जल छिड़क कर साफ़ कर लीजिए। उसके बाद आप खुद भी पहले अच्छे से विधि पूरा सोलह श्रृंगार के साथ तैयार हो जाइए, जैसे कि मेहंदी, आलता, ये सारी चीज़ें आपको पूरा विधिवत सोलह श्रृंगार ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए। नया हो सके तो नया करिए, नहीं तो आप पुराना भी स्वच्छ दोबारा से पहन सकते हैं। फिर आपको वहाँ पर एक चौकी लगा लेनी है। उसके बाद अगर आपने मिट्टी की बनाई है मूर्ति तो उनको, नहीं तो आपने जो ली है उसको आप स्थापित करेंगे। स्थापित करने के बाद आप पहले आप कलश को स्थापित करेंगे। लोटे में गंगा जल, जल, अक्षत, सुपारी, हल्दी, सिक्का, फूल, ये सारी डालकर कलश स्थापना करेंगे। सबसे ज़रूरी होती वहाँ पर दीपक और ये पान के पत्ते का रखकर कलश स्थापना करेंगे। उसके बाद गौरी गणेश का साथ में स्थापना करेंगे। फिर उसके बाद ही आप एक अखंड दीपक जलाएंगे जो आपको अगले दिन का जलता रहेगा। उसके बाद ही आपको पूजा अपनी शुरू करनी है। भोलेनाथ का अभिषेक करने के लिए आप पांच चीज़ों से अभिषेक करेंगे, यानी दूध, घी, शहद और उसके बाद लास्ट में आप गंगा जल से उनका अभिषेक करेंगे। अभिषेक करने के बाद साथ में माता का भी आप जो भी श्रृंगार आप लाई है उनको आप पहनाएंगी। जैसे कि आपने साड़ी वगैरह ली है तो आप वहाँ पर रख दीजिए, नहीं जो आप चुनरी वगैरह लाएंगी वो माता को पहनाएंगी। अगर आपने कुछ हार या जो भी कुछ खरीदा है वो आप माता को पहनाएंगी। पहले आप सर्वप्रथम कलश की पूजा और माता पार गणेश और गौरी की पूजा मनाएंगे। उसके साथ ही फूल, माला, दीप, धूप, नैवेद्य, भोग, जितने भी चीज़ें आपको अर्पण करनी वो सारी चीज़ें जो भी निकालने के लिए दान के रख ली वो भी आप साथ में अलग से वहीं पर रख लेंगी। जैसे ब्राह्मण के लिए अगर वस्त्र वगैरह या बर्तन दान में खाने की चीज़ें या जो भी है सुहाग सामग्री, ये सारी चीज़ें रखेंगी। और साथ में जो आप माता के लिए सुहाग की सामग्री लाई वो उनको आप सारा कुछ पहना देंगी या वहाँ पर रख देंगी, उनको समर्पित कर देंगी। उसके अलावा जनेऊ वगैरह आप गणेश भगवान को भी, शंकरनाथ, भोलेनाथ को भी आप ज़रूर चढ़ाएं। उसके बाद आप कथा आपको ज़रूर से ज़रूर पढ़नी है। और सबसे आखिरी में विधिवत पूजा करने के बाद आपको भोलेनाथ की आरती करनी है। और इस haritalika teej में रात्रि में जागरण किया जाता है, यानी सोया नहीं जाता है। और आपको बहुत से लोग जैसे चार पहर की पूजा करते हैं रात में, तो वो अगर आप नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं, आप रात भर जितना भी भजन कीर्तन जागरण जरूर कीजिए। उसके बाद में आप सुबह में फिर से ही जैसे तीन हो जाता है, तीन बज जाते हैं, उसके बाद फिर से स्नान ध्यान साफ सफाई करके फिर से आप पूजा करेंगे। और पूजा करने के बाद आप वहाँ से उसको उसी समय, मतलब बाद में पूजा करने के बाद थोड़ी देर बाद ही उसका विसर्जन होता है। तो विसर्जन के बाद ही उसका पारण होता है, क्योंकि अगर आप कथा पढ़ी होगी तो आपको पता है माता पार्वती ने भी पहले उसका विसर्जन कर दिया था, उसके बाद ही अपने व्रत का पारण किया था। तो इसीलिए आपको अगर घर पे कर सकते हैं तो घर पे करें, या बाहर कर सकते हैं तो बाहर करें। चीज़ें आपको सूर्योदय के समय तक कर लेनी है, ज़्यादा बाद में नहीं करनी है कि बाद में आप आराम से करें। पूजा करने के बाद ही आप उसको वहाँ पर धीरे धीरे करके सारी चीज़ें आपको उठा लेनी है, चौ आपको मा विसर्जन कर देना, उसके बाद ही आपको पारण करना है। और जो भी दान वगैरह देना है वो भी आप उसी समय दे लीजिए। के बाद जो आपने प्रसाद चढ़ाया है वो आप खाकर ही अपने व्रत का पारण करेंगे। और साथ में ध्यान रखेंगे जो आपने श्रृंगार चढ़ाई
उसको आपको खुद ज़रूर पहनना है और अगले दिन गौरी माता से आशीर्वाद लेने के बाद ही विसर्जन करना है। तो इन सारी चीज़ों का ध्यान रखना है। I hope आपको जानकारी पसंद आई होगी तो लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।